प्रेज़ द लॉर्ड. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह के लिए जो प्रभु ने हमको दिखाई है और एक और नया दिन हमारे सामने रखा है ताकि हम उसकी तारीफ़ करें, उसकी बड़ाई करें, उसका गुणानुवाद करें। आज के इस नए दिन में मैं आपको एक संदेश सुनाना चाहता हूँ बाइबल से। और जैसे कि आप जानते हैं कि हम जिस देश में रहते हैं, यहाँ के जो राजनेता हैं वो बड़े-बड़े वायदे हमसे करते हैं वोट पाने के लिए कि हम उनको वोट करें, वो जीत जाएं और वो किसी ना किसी तरह संसद में पहुंच जाएं। और हमारे राजनेता जो हैं ज़्यादातर उन वायदों को पूरा नहीं करते। आज उसी विषय पर मैं बात करूंगा। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपसे मुखातिब हूं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Brother Raj Massey. मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इसे Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है Masihi Samaaj, वो न्यूज़ चैनल है, आप उसे भी Subscribe कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप उसे क्लिक कीजिए और मेरे उस चैनल को Subscribe कीजिए ताकि न्यूज़ मैं उधर दे सकूं। तो आइए, एक छोटा सा वचन है, छोटा सा वीडियो है, आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। हमारे एक राजनेता हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी, जिन्होंने 2014 में हमसे वायदा किया था कि अच्छे दिन आएंगे। अब मैं ये नहीं जानता कि उनकी नज़र में अच्छे दिन क्या हैं, लेकिन गरीबों की नज़र में, मिडिल क्लास जो फैमिलीज़ हैं उनकी नज़र में अच्छे दिन क्या हैं कि रसोई गैस वाजिब दाम में मिले, राशन वाजिब दाम में मिले, सस्ता नहीं लेकिन लेवल पर मिले कि हम खरीद सकें और हर सामान अच्छी तरह से मुहैया हो। इसी को मेरे ख्याल से इसी को जो मिडिल क्लास लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उससे इसी को ही अच्छा, अच्छा दिन कहते हैं कि खाना मिल जाए, पेट भर के खाना खाकर सोएं। देखिए, परमेश्वर भूखा उठाता ज़रूर है लेकिन सुलाता कभी नहीं है। तो अच्छे दिन कैसे आएंगे? कई बार हम देखते हैं कि बहुत से विश्वासी घरों में लड़ाई झगड़े हैं, तफरके हैं, मन मुटाव हैं, लोग घर छोड़ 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 के चले जाते हैं, दूर रहते हैं, अलग हो जाते हैं।
तो ये अच्छे दिन नहीं है, ये अच्छे दिनों का संदेश नहीं है। ये एक तरह से बुरे ही दिन है कि हम, परमेश्वर ने तो हमें एकजुट होने के लिए बनाया था, लेकिन हम अलग-अलग हो गए। तो जब अलग-अलग झुंड बिखर जाता है तभी शैतान भी काम करता है, क्योंकि हम देखते हैं कि डिस्कवरी में जब हम देखते हैं जानवरों के जब प्रोग्राम आते हैं तो झुंड में से एक कोई जानवर अलग हो जाता है तो उसे शेर आगे पकड़ के ले जाता है। तो इसी तरह से शैतान भी क्या करता है, जब देखता है कि ये झुंड अलग-अलग हो गए, पहले वो हमारे बीच में फूट डालेगा, लड़ाई झगड़े डालेगा, तफरके डालेगा, मनमुटाव डालेगा। उसके बाद वो क्या करेगा, जब हमें देख लेगा तितर बितर होगा, तब वो हमें अपनी डुगडुगी पर नचाएगा। तो वो अच्छे दिन नहीं हैं। अच्छे दिन कैसे आएंगे हमारे दिन? बाइबल कैसे बताती है कि अच्छे दिन आएंगे? बाइबल झूठ नहीं बोलती, बाइबल झूठे वायदे नहीं करती, बाइबल सच्चे वायदे करती है। एक सच्चा वायदा है बाइबल का, आइए उसे देखेंगे। पहला पतरस तीन अध्याय, देखिए क्या लिखा है इसमें, दस आयत को मैं पढ़ूंगा। यह लिखा है, क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है, वह अपनी जीभ को बुराई से और अपने होठों को छल की बातें करने से रोके रहे। अगर हम अच्छे दिन देखना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि हमारे घर में लड़ाई झगड़े ना हो, तफरके ना हो, मनमुटाव ना हो, दूरियां ना हो, अलगाव ना हो, नशा ना हो, बांझपन ना हो, व्यर्थ की बातचीत ना हो, पाप ना हो, व्यभिचार ना हो, नशा ना हो, तो हमें करना क्या है? लिखा है, क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है तो अपनी जीभ को बुराई से रोके। जीभ को बुराई से रोके। बुराई करने से हम जीभ को रोके रहें। ये जीभ ही है जो हमें कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है। हमारी जीभ से ही हमारी पहचान होती है। एक बार जब यीशु मसीह को पकड़ कर ले जा रहे थे लोग, तो पतरस जो है वो आग सेक रहा था वहाँ पर बैठा। तो इतने में एक लौंडी आई, एक जो नौकरानी थी, उसने कहा, अरे तू भी तो उन्हीं में से है। पतरस ने कहा, नहीं, मैं उनमें से नहीं हूँ, मैं उसको नहीं जानता। तो उसने कहा, नहीं, तेरी बोली तेरा भेद खोल रही है। तो हमारी बोली हमारा भेद खोल दे कि हमारे अंदर कितना प्रेम है या हमारे अंदर कितना क्रोध है, ये हमारी बोली हमें बता देगी। देखिए, जो कुछ भी अंदर होता है वही चेहरे पर आता है। यीशु मसीह ने भी कहा कि जो मनुष्य के अंदर होता है वो उसके मुंह पर प्रकट होता है। हम अगर गुस्से में बैठे हैं, बहुत गुस्से में बैठे हैं यूँ करके, तो लोग कहेंगे बड़े गुस्से में बैठे हो आज। अगर हम उदास हैं, ऐसे बैठे हैं उदास, लोग कहेंगे बहुत उदास बैठे हो। और अगर हम खुश खुश हैं, बहुत हंस रहे हैं, तो लोग कहेंगे बड़े खुश हो आज। इसका मतलब जो चीज़ हमारे अंदर होती है वो हमारे चेहरे पर दिखती है।
तो हमारे अंदर बुराई नहीं, भलाई होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए, उसका एक कारण मैं बताता हूँ, उसके बाद मैं समाप्त करूँगा। भजन संहिता 119 अध्याय और उसका 68 पद है, उसमें देखिए क्या लिखा है। लिखा है, तू भला है और भला करता भी है, मुझे अपनी विधियाँ सिखा। परमेश्वर भला है और हम कौन हैं? हम परमेश्वर की संतान हैं। जब हम परमेश्वर को हे पिता कहकर, हे अब्बा कहकर पुकारते हैं तो हम उसकी संतान ही हुए ना। तो एक संसारिक कहावत है, कहते हैं जैसा बाप वैसा बेटा, जैसा बाप वैसी उसकी संतान। तो बाप तो भला है और बच्चे बुराई कर रहे हैं, ऐसे कैसे चलेगा? इसीलिए हमारे जीवन में अच्छे दिन नहीं आते, क्योंकि अंदर बुराई भरी हुई है। हम इस बुराई को निकाल दें, इस बुराई से कोई फ़ायदा नहीं। ये बुराई हमें नरक की ओर लेकर जाती है, हमें परमेश्वर से दूर कर देती है और हमें शैतान की ओर खींच कर लेके चली जाती है। और शैतान अपने कब्जे में करके हमें अपने ही तरह चलाता है। तो अपने अंदर से बुराई को निकालते हैं आज ही और वायदा करते हैं परमेश्वर से कि प्रभु आज के बाद मैं कोई बुराई नहीं करूँगा, आज के बाद मैं कोई बुराई नहीं करूँगी, क्योंकि मैं चाहता हूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं अच्छे दिन देखूँ, मैं अच्छे दिन देखूँ। अगर आप अच्छे दिन देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आज के बाद मैं किसी की बुराई नहीं करूँगा, मैं किसी की बुराई नहीं करूँगी, मैं किसी की बुराई नहीं सुनूंगा, मैं किसी की बुराई नहीं सुनूंगी। Praise the Lord. ये परमेश्वर का वचन है जो हमें वार पार छेदता है। ये दो धारी तलवार है, अगर ये मुझे काटेगा तो आपको भी काटेगा। हालेलुया। आज के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में फिर आपसे मुलाकात होगी। बने रहिएगा मेरे साथ। एक नए संदेश के साथ मैं आपके साथ फिर उपस्थित होऊंगा। इसे, इस वचन को शेयर कीजिए, आगे बढ़ाइए, लोगों तक पहुंचाइए, ताकि लोग भी जान सकें कि अच्छे दिन कैसे आ सकते हैं। Praise the Lord.